हेलो दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Suhail Academy में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही गुड न्यूज़ है जो आपको कल लगभग मिल ही गई होगी। SSC GD 2025 की दोस्तों वैकेंसीज आप सभी लोगों के सामने है। उनतालीस हज़ार प्लस दोस्तों वैकेंसीज आप लोगों के लिए हैं, जो अपने आप में दोस्तों काफ़ी बड़ी संख्या है। और इस वीडियो में मैं एक एक चीज़ आपको बताऊंगा, जैसे सबसे पहले डेट्स के बारे में हम जानेंगे, कब से फॉर्म भरा जाएगा, कब एग्जाम होगा, उसके बाद वैकेंसी पोस्ट वाइज कितनी है आपकी, उसके बाद age limit को मैं डिस्कस करूंगा आपके सामने, एनसीसी का मार्क्स आपको कितने मिलेंगे ये भी डिस्कस करेंगे, एग्जाम का आपका सिलेबस क्या है, जीडी का क्या नेगेटिव मार्किंग है, कितने क्वेश्चंस आएंगे, ये सब कुछ हम लोग देखेंगे। फिजिकल टेस्ट या फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपको पोस्ट प्रेफरेंस आपको कैसे देना है आपके फॉर्म भरने के समय। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों आपकी पोस्ट प्रेफरेंस है, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों आपका ये डॉक्यूमेंट्स है कि आपको फॉर्म भरने के लिए किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी। और अगर आप इस यूपी से हैं, बिहार से हैं, या फिर आप असम से हैं, या फिर किसी अदर स्टेट से हैं, तो दोस्तों आपको कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं, क्योंकि इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा बच्चे पिछली बार रिजेक्ट कर दिए गए थे डॉक्यूमेंट की वजह से, सब कुछ होने के बावजूद। तो आपको दोस्तों इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है, सब कुछ दोस्तों डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने नोटिस की तरफ से। तो फॉर्म की आपकी जो डेट है एप्लीकेशन फॉर्म की, वो 5 सितंबर 2024 से आपके फॉर्म भरना स्टार्ट हुए शिक्षक दिवस से, और 14 अक्टूबर 2024 तक दोस्तों आपके ये फॉर्म भरे जाएंगे। फॉर्म भरने के लिए एक महीने से भी ज़्यादा का समय आपको जीडी में दिया जाता है। लास्ट डेट की अगर मैं बात करता हूं कि लास्ट डेट आपकी क्या है, तो 14 अक्टूबर 2024 आपकी लास्ट डेट है। और फीस पेमेंट की लास्ट डेट आपकी कितनी है, 15/10/2024 तक। इस डेट तक दोस्तों आप जो है अपना फीस सबमिशन कर सकते हैं। आपसे मैं कहूंगा जिस दिन आप फॉर्म भरें उसी दिन दोस्तों आप फीस भी सबमिट कर दें। क्लियर है? लास्ट की डेट के चक्कर में ना बैठें, क्योंकि सर्वर बहुत ज़्यादा बिजी आपको देखने को मिलता है एसएससी का। क्लियर मेरी बात? किसी को कोई दिक्कत? चलिए उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग देखते हैं कि टेंटेटिव आपका शेड्यूल क्या है कंप्यूटर बेस्ड का, सीबीटी का दोस्तों आपका टेंटेटिव डेट क्या है, जनवरी से लेकर फरवरी 2025। तो इन महीनों में दोस्तों आपकी जो है परीक्षा कंडक्ट करवाई जाएगी SSC GD की, चाहे जनवरी में चाहे आपकी फरवरी में। और ये ऐसा भी हो सकता है कि 5 जनवरी से आपकी परीक्षा स्टार्ट हो जाए, या 10 जनवरी से हो जाए, या 15 से हो जाए, या फिर आपकी 1 से हो जाए, कुछ इसमें एसएससी में कहा नहीं जा सकता। तो ये टेंटेटिव है, ऊपर नीचे भी दोस्तों आपकी हो सकती है। क्लियर है? नेक्स्ट दोस्तों हम लोग बात करते हैं वैकेंसी पोस्ट वाइज। अगर मैं देखूं ओवरऑल कितनी हमारी टोटल पोस्ट कितनी है, तो टोटल पोस्ट है आपकी उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी। ये दोस्तों आपकी क्या है सर, टोटल पोस्ट आपकी है उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी। अब देखते हैं किस पोस्ट पर कितनी सैलरी है। सबसे पहले पे स्केल आपको बता देता हूं।
तो लेवल फर्स्ट में देखें तो अट्ठारह हज़ार रुपये से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक आपकी सैलरी मिलेगी। और अगर आप एनसीबी में हैं, एनसीबी पोस्ट के लिए अगर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक आपकी फीस, आपको जो है आपकी सैलरी देखने को मिलेगी। क्लियर है? अच्छा, वैकेंसीज की हम लोग अब बात कर लेते हैं कि कौन सी पोस्ट पर कितनी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आपका मेल कैंडिडेट लिखा है साथ ही, और यहाँ पर आपका लिखा है फीमेल कैंडिडेट। हर किसी कास्ट की अलग वैकेंसी है, एससी की, एसटी की, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और आपकी जनरल, इन सब की ये लिस्ट है जो आपको ये दिख रही है। ठीक है, बीएसएफ में अगर मैं बात करता हूँ तो एससी, एसटी, ओबीसी आप ये अपने कैटेगरी के हिसाब से देख लेना। मैं ओवरऑल दोस्तों जो बात करूंगा तो ओवरऑल अगर मेल में देखें तो तेरह हज़ार तीन सौ छः पदों पर दोस्तों आपकी ये टोटल वैकेंसी है बीएसएफ। क्लियर है? बीएसएफ की सर कितनी? तेरह हज़ार तीन सौ छः। और अगर फीमेल की मिलाकर हम लोग देखते हैं तो फीमेल की वैकेंसी अगर मैं खाली बात करता हूँ दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस, और ओवरऑल अगर मैं बात करता हूँ बीएसएफ में कितनी है मेल और फीमेल की, तो पंद्रह हज़ार छः सौ चौवन वैकेंसीज आपको बीएसएफ में देखने को मिलेंगी। और सैलरी भी दोस्तों आपकी जो तनख्वाह है वो भी बीएसएफ की सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। ठीक है, सीआईएसएफ में अगर मैं बात करता हूं तो सीआईएसएफ में दोस्तों ओवरऑल वैकेंसीज की मैं बात करता हूं सात हज़ार एक सौ पैंतालीस वैकेंसी है। सीआरपीएफ की अगर मैं बात करता हूं तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ इकतालीस। अच्छा, काफ़ी बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सर ये पोस्ट हमारी क्या इंक्रीज होंगी, तो अगर मैं बात करता हूं आपकी पोस्ट इंक्रीज की, तो पोस्ट आपकी इंक्रीज हो सकती है, लेकिन आप फाइनल मानकर चलिए कि चालीस हज़ार वैकेंसी अपने आप में बहुत वैकेंसी है। क्लियर है? पोस्ट आपकी जरूर बढ़ेंगी और पोस्ट आपकी वहां पर बढ़ेंगी जहां पर वैकेंसीज आपको कम दी है इसमें। ठीक है, चलिए एसएसबी की अगर दोस्तों हम बात करते हैं तो आठ सौ उन्नीस पद हैं, तो एसएसबी में दोस्तों आपकी जो है इंक्रीज हो सकती है। ऐसे ही पैंतीस पद किसमें है आपके एसएसएफ में है, इसमें भी दोस्तों आपकी जो है वैकेंसीज बढ़ सकती हैं। और एनसीटी नारकोटिक्स में हमारी कितनी है, बाईस पद हैं, तो ये भी दोस्तों हमारी जो है इंक्रीज हो सकती हैं। अगर हम लोग बात करते हैं आईटीबीपी में तीन हज़ार सत्रह पद आईटीबीपी में है और ए, ए आर में कितने हैं, बारह सौ अड़तालीस पद हैं। ओवरऑल दोस्तों उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी पदों पर आपकी ये भर्ती देखने को मिलेगी, जिसमें से पैंतीस हज़ार चार सौ छह सौ बारह पद जो हैं जो सिर्फ आपके मेल कैंडिडेट के हैं। ठीक है, और तीन हज़ार आठ सौ उनहत्तर जो हैं ये आपके फीमेल कैंडिडेट के पद हैं। ओवरऑल उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी दोस्तों पदों पर आपकी वैकेंसीज आपको देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं, age limit की हम लोग बात करते हैं। देखिए सबसे पहले एसएससी ने इस वैकेंसी का नाम दिया है दो हज़ार पच्चीस। ठीक है, दो हज़ार चौबीस में आई जरूर है, लेकिन इसे जो नाम दिया गया है दो हज़ार पच्चीस दिया गया है। तो आपकी एज जो ये काउंट करेंगे ना, वो काउंट करेंगे एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस से। ठीक है, आपकी जो एज ये लोग काउंट करेंगे वो सर कब करेंगे, एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस से आपकी एज काउंट करेंगे। मतलब इस एज से पहले आप अट्ठाईस साल के होने चाहिए। ठीक है, अट्ठाईस मतलब अट्ठारह साल के। क्लियर है, इस एज तक आप अट्ठारह साल के होने चाहिए।
क्लियर मेरी बात? 18 से 23 साल दोस्तों इसमें एज है। ये 18 से 23 दोस्तों होती है जर्नल के लिए आपकी एज, ठीक है। जर्नल कैंडिडेट के लिए 18 से लेकर 23 साल एज रहती है। क्लियर। और अगर मैं बात करता हूं S C S T candidate 5 साल की छूट मिलती है, मतलब 18 से 18 से दोस्तों कितने तक, 28 साल तक एस सी एस टी वाले भर पाएंगे। और ओबीसी की मैं बात करता हूं तो 18 से लेकर 26 साल तक ओबीसी के कैंडिडेट इस फॉर्म को भर पाएंगे। बाकी कोई एक्स सर्विसमैन है तो उसको भी दोस्तों यहाँ पर 3 साल की छूट देखने को मिलेगी। तो ये तो रहा हमारा एज क्राइटेरिया। क्लियर मेरी बात? चलिए आगे दोस्तों हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि एनसीसी के दोस्तों मार्क्स हमें कैसे मिलते हैं। देखिए जैसे आपकी परीक्षा ये 160 मार्क की आपकी ये परीक्षा आपको देखने को मिलती है, ठीक। इसमें क्वेश्चन आपके आते हैं सर जी 80। अच्छा, कभी-कभी ऐसा पिछली बार ऐसा हुआ था कि 160 मार्क, ठीक है, कितने सर, 160 मार्क में से बच्चों के एक सौ सड़सठ, एक सौ अड़सठ मार्क्स भी उनको देखने को मिले थे। ऐसा कैसे पॉसिबल हुआ? ऐसा पॉसिबल हुआ दोस्तों एनसीसी सर्टिफिकेट के वजह से। अगर आपके पास एनसीसी में सी सर्टिफिकेट है तो आपको 5% मिलेगा। किसका सर? ओवरऑल 160 मार्क का अगर हम लोग 5% निकालते हैं तो भाई 0 से 0 काटोगे आप, ठीक है, दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, इस पाँच से ये 5 कटेगा तो यहाँ से कितना निकलेगा सर, 8 मार्क, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करते हैं जैसे एनसीसी सी सर्टिफिकेट किसी के पास है और उस बच्चे के मान लीजिए 160 में से 120 नंबर बन रहे हैं, ठीक है, तो उसको ये 8 नंबर का फायदा होगा और 120 प्लस के 8 उसके मार्क्स कितने बन जाएंगे सर जाकर 128, 160 में से। तो ये हमारा एनसीसी सर्टिफिकेट का है, ठीक है। तो सी सर्टिफिकेट वाले को 8 नंबर मिलेंगे। ऐसे ही एनसीबी बी का जब आप 3% निकालोगे, ठीक है, वो ऐड कर देना। अगर एनसीसी में ए सर्टिफिकेट किसी के पास है उसका 2% निकालकर उसको ऐड कर देंगे आपके अपने मार्क्स में, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों एनसीसी सर्टिफिकेट की प्रक्रिया हमारी चलती है आगे। क्लियर है? चलिए एनसीसी के समझ गए होंगे आप। चलिए अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो एक लाइक जरूर कर देंगे भाई, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे। क्लियर है? एग्जाम सिलेबस हम लोग एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि आखिरकार एग्जाम का हमारा सिलेबस क्या है। सबसे पहले दोस्तों आपकी ये परीक्षा जो होती है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, क्लियर है, जिसमें दोस्तों आपके 80 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। हर क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, तो परीक्षा आपकी 160 नंबर की यहाँ से हो जाती है। सब्जेक्ट में क्या है, पार्ट ए में जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के दोस्तों 20 क्वेश्चन होंगे, 40 मार्क की मतलब क्या होगी, ये आपकी रीजनिंग होगी, मतलब एक क्वेश्चन 2 नंबर का है, ठीक है, तो 40 हो गए आपके। पार्ट बी में दोस्तों जनरल नॉलेज जनरल अवेयरनेस वही जी के जी एस 20 क्वेश्चन आएंगे, 40 नंबर का ये पार्ट हो जाएगा। पार्ट सी में एलिमेंट्री मैथ, मतलब दोस्तों इसे हम बोलते हैं अर्थमेटिक, जिसमें भाई आपका एडवांस का कोई भी पोर्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो एलिमेंट्री मैथ मतलब अर्थमेटिक के 20 क्वेश्चन और 40 मार्क की अर्थमेटिक हो गई आपकी। और पार्ट डी जो है इसमें से या तो आप इंग्लिश लेंगे या तो फिर आप हिंदी लेंगे, एक सब्जेक्ट आप लेंगे।
अगर आप हिंदी सब्जेक्ट लेंगे तो वही हिंदी की वर्णमाला है, तत्सम तद्भव है और भी बहुत सारी चीज़ें जो आपकी होती हैं व्याकरण में, तो वो हिंदी आएगी आपके बीस क्वेश्चन, ठीक है। हिंदी के कितने आ जाएंगे, बीस क्वेश्चन और चालीस नंबर की आपकी हिंदी, ठीक है। या फिर आप अगर इंग्लिश लेंगे तो आप इंग्लिश सब्जेक्ट आपका आ जाएगा, हिंदी लेंगे तो हिंदी सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ये प्रेफरेंस दोस्तों आपको जो है फॉर्म भरने के समय ही देना है कि आप इंग्लिश लेंगे या फिर आप हिंदी देंगे। क्लियर है, इतनी बात सभी को समझ में आ गई होगी। ओवरऑल दोस्तों अगर हम लोग देखते हैं तो इन 80 क्वेश्चंस के लिए आपको 60 मिनट का समय दिया जाएगा, मतलब आपको प्रैक्टिस दोस्तों खूब दबा के करना पड़ेगी। अच्छा, नेगेटिव मार्किंग की मैं बात करता हूं तो 0.25 की दोस्तों आपकी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। क्लियर है। ये एग्जाम दोस्तों अलग-अलग भाषाओं में भी आपका हो सकता है, जैसे बंगाली है, गुजराती है, मराठी है, मणिपुरी है, मलयालम है, कोंकणी है, कन्नड़ है, उड़िया है, पंजाबी है, तमिल है, तेलुगु है, उर्दू है, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी में तो दोस्तों आपका रहता ही था। क्लियर है। इसके अलावा तेरह भाषाएं और जोड़ी गई। ओवरऑल अगर मैं बात करता हूं तो पंद्रह दोस्तों आपका लैंग्वेज में ये आपका एग्जाम कंडक्ट करवाने लगा है आपका एसएससी। क्लियर है। तो ये बात आप सभी लोग समझ गए होंगे, क्या सिलेबस है, क्या कुछ है, वो सब कुछ दोस्तों मैंने आपको बता दिया। दोस्तों बेस्ट बुक भी मैं आपको बता दूंगा, आप लोग कमेंट करना कि आप लोग जानना चाहते हैं बेस्ट बुक्स के बारे में, और आप लोगों को ये भी बता देंगे कि इसके लिए क्या स्टडी प्लान एक बेहतरीन सा हमारा हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करना, और आपके लिए एक बेहतरीन सा जी के जी एस का मैं प्रैक्टिस सेट भी दोस्तों स्टार्ट करूंगा बहुत जल्द ही, इसके लिए भी आप कमेंट करना दोस्तों। जी के जी एस के लिए आपकी टेंशन खत्म करेंगे, बेहतरीन से प्रैक्टिस सेट करेंगे। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों हम लोग देखते हैं फिजिकल टेस्ट में हमारा क्या होता है। देखिए सबसे पहले तो आपका फिजिकल टेस्ट के बारे में बात करता हूं तो मेल कैंडिडेट के लिए अगर हम बात करें तो पाँच किलोमीटर रनिंग चौबीस मिनट में आपको करनी है। फीमेल कैंडिडेट की अगर हम लोग बात करते हैं सोलह सौ मीटर इसे हम कह सकते हैं साढ़े आठ मिनट में, ठीक है। उसके अलावा कोई लद्दाख रीजन से है तो लद्दाख में दोस्तों आपको पता है कि मौसम के वजह से वहां पर रनिंग आपकी कम मांगी गई है, तो लद्दाख में जो मेल कैंडिडेट है उन्हें सोलह सौ मीटर भागना है सात मिनट में, और जो फीमेल कैंडिडेट है लद्दाख की उन्हें आठ सौ मीटर भागना है सिर्फ पाँच मिनट में, ठीक है। ये ओनली किसके लिए सर, लद्दाख रीजन के लिए है। हाइट की बात करता हूं तो मेल कैंडिडेट की एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट, फीमेल कैंडिडेट की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट आपकी होनी चाहिए। बाकी कोई शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं तो इसकी एक सौ बासठ, क्लियर है, और बाकी एक सौ सत्तावन ये आप सभी लोग देख लीजिएगा। एक सौ साठ किसकी है, एक सौ पैंसठ जो आपके हिल एरिया वगैरह से जो आते हैं ना उनकी हाइट आप सभी को पता है कि कम होती है। जैसे नेपाल में देखते हैं आप छोटे छोटे लोग होते हैं, घंटे घंटे लोग होते हैं, तो इस हिसाब से दोस्तों हाइट को यहाँ पर बांटा गया है, ठीक है। बाकी कौन सा स्टेट, अरुणाचल है, अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है, नॉर्थ ईस्टर्न है, वहां पर एक सौ बासठ हाइट मेल की और फीमेल की एक सौ बावन, ठीक है। तो ये सब कुछ दोस्तों आप स्क्रीनशॉट ले लेना, सब कुछ आप लोग आराम से देख लेना तसल्ली से।
क्लियर है? बात करते हैं सर पोस्ट प्रेफरेंस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। जैसा आपको पता है ये सब आपकी दोस्तों पोस्ट हैं, B S F, S C I S F, C R P F, S S B, I T B P, Assam rifle, N C B, S S F. आपको पोस्ट प्रेफरेंस कैसे देना है, ये पोस्ट प्रेफरेंस आपको फॉर्म भरते समय देना है। आप फॉर्म भरेंगे तो पोस्ट प्रेफरेंस के लिए दोस्तों आपके पास ऐसे कर कर कुछ डिब्बे आएंगे, मैं आपको फॉर्म भरकर भी दिखा दूंगा अगर आप लोग कहेंगे तो। कुछ डिब्बे आएंगे तो उसमें अगर आपको मान लीजिए सबसे ऊपर, मान, मैं मान लेता हूँ सबसे ऊपर आपको सी I S F डालना है सबसे पहले, तो सबसे पहले सी I S F डालना है तो उसका कोड आपको दिख रहा होगा बी, तो आप सबसे पहले बी चुनेंगे, ठीक है। उसके बाद मैं मान लेता हूँ कि आपको एस एस बी डालना है दूसरे नंबर पर, तो आप यहाँ पर डी चुनेंगे। उसके बाद मान लेता हूँ बी एस एफ डालना है तो तीसरे नंबर पर, तो फिर ए चुनेंगे। चौथे नंबर पर मैं मान लेता हूँ आप डालेंगे एन सी बी, तो आप यहाँ पे जी चुन लेंगे। आप उसके बाद मान लो I T B P में जाना चाहते हैं तो आप ई चुन लेंगे। मतलब भरना आपको सब है, पोस्ट प्रेफरेंस आपको सब देना है। क्यों कह रहा हूँ मैं इसलिए, मान लीजिए आपके कहीं 120 नंबर आते हैं, ठीक है, और मान लीजिए 120 में एसएसएफ में वैकेंसी आपकी कम है, अभी मैंने आपको दिखाया था, तो मान लीजिए एसएसएफ आपको 120 नंबर पर नहीं मिल रहा है, तो ये हो सकता है कि 120 नंबर पर आपको दोस्तों सीआरपीएफ मिल जाए। तो इसलिए पोस्ट प्रेफरेंस आपको जरूर देना है और सभी दोस्तों पोस्ट प्रेफरेंस आपको देने हैं, छोड़ना नहीं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों डॉक्यूमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों आप सभी लोगों के लिए चीज़ है कि सर डॉक्यूमेंट, तो सभी लोग जैसे कोई ओबीसी है, एससी कैटेगरी है, एससी कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस और डोमिसाइल, ठीक है। तो ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, ठीक है, एससी एसटी मैंने लिखा नहीं है, एसटी एसटी ओबीडब्ल्यू, ठीक है, ईडब्ल्यूएस। तो सबसे पहले आपके जो डॉक्यूमेंट हैं वो सबसे पहले दोस्तों आपके सेंट्रल के यहाँ पर चलेंगे। सेंट्रल मतलब दोस्तों आपके केंद्र सरकार के, ठीक है, केंद्र सरकार के आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट चलेंगे। केंद्र सरकार का जैसे मान लीजिए कोई ओबीसी का कैंडिडेट है, ठीक है, तो ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए सर अपना क्या बनाना पड़ेगा, ओबीसी सर्टिफिकेट, और उसको बनवाना पड़ेगा अपना डोमिसाइल, ठीक है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट। तो ओबीसी सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल का, ठीक है, डोमिसाइल आपका दोस्तों सेंट्रल का। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको जो है अपने सर्टिफिकेट मेरे भाई बनवाना पड़ेंगे। क्लियर है? अच्छा, ईडब्ल्यूएस को दिक्कत रहती है तो ईडब्ल्यूएस का बता दूं मैं, 1 अप्रैल 2024 से लेकर 31 मार्च 2025 तक का आपका जो है ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट दोस्तों चलेगा ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। अब तो किसी को कोई परेशानी नहीं है, एक एक डाउट दोस्तों आपको क्लियर कर दिया है। ऑल इंडिया बेस्ड दोस्तों आपके जो है डॉक्यूमेंट चलने वाले हैं, इसलिए सेंट्रल के ही दोस्तों आपको चलेंगे, बार बार आपसे बोल रहा हूँ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं बताई मैंने, चलिए बता देता हूँ। टेंथ पास दोस्तों जो भी विद्यार्थी हैं, जो भी एस्पिरेंट हैं, जो भी स्टूडेंट हैं, टेंथ पास दोस्तों आप होने चाहिए। और टेंथ पास आप कब तक होने चाहिए ये थोड़ा समझ लीजिएगा। टेंथ पास दोस्तों आप होने चाहिए 1 जनवरी 2025 तक आपके पास में आपकी दोस्तों मार्कशीट होनी चाहिए। ये दोस्तों इसके लिए क्या है, एक, एक क्राइटेरिया इन्होंने रख दिया है कि आप टेंथ पास जो है 1 जनवरी 2025 तक होने चाहिए, इसके बाद के नहीं चलेंगे आप। क्लियर। फीस वगैरह सबको बता दी भैया, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के सौ रुपये फीस होती है, ठीक है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की सौ रुपये फीस जाती है, सौ रुपये। बाकी कोई फीमेल है या फिर एस सी एस टी है, इनको भैया कुछ भी नहीं देना है, शून्य रुपये है, ठीक है। आप सिर्फ एग्जाम देने जाए। क्लियर मेरी बात? और कोई डाउट अगर आपका रह गया हो तो एक बार पूछ लेंगे, ठीक। चलिए, तो ये सब कुछ था दोस्तों जो आपका SSC GD से रिलेटेड था, सब कुछ आपको बेहतरीन तरीके से समझाया है मैंने। बाकी कोई भी डाउट आपका किसी भी प्रकार का अभी भी बचा हो तो आप सभी लोग कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, आपका डाउट का बिल्कुल दोस्तों रिप्लाई दूंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देंगे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।